हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज का क्लास आपका SSC CHSL का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस है और ये कॉमन एरर्स के क्वेश्चंस हैं, सेट नंबर सेकेंड। इसमें भी हम लोग देखेंगे क्वेश्चंस, दस क्वेश्चंस देखेंगे और दस क्वेश्चंस में से पाँच क्वेश्चन आपके होंगे वैसे क्वेश्चन जो 2009 में पूछे गए हैं और पाँच क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो 2010 में पूछे गए हैं। ठीक है, अब ज़रा बात करते हैं कि जो लोग नए हैं, नहीं जानते इस ग्रुप के बारे में कि Trigitam 4am Club है क्या, तो आप टेलीग्राम पे सर्च करना Trigitam, आपको दो ग्रुप मिलेंगे, Trigitam English यूट्यूब चैनल और Trigitam 4am Club. दोनों पर डेली बेसिस पर होते हैं QUIZZES आपके, और उन QUIZZES में आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। आप वहां पर ज्वाइन हो जाएंगे तो आप आसानी से वहां पर प्रैक्टिस कर पाओगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को। ठीक है, और जिनको भी मुझसे पर्सनल GUIDANCE चाहिए, जिनको प्रैक्टिस बैच ज्वाइन करने हैं, वो आप मुझे इस पर मैसेज करो, WhatsApp पे मैसेज करना है। इस पे मैं क्या कराता हूँ कि पहले आपको टास्क देता हूँ, टास्क आप जैसे कंप्लीट करते हो उसके बाद आपको ऑनलाइन टेस्ट दिए जाते हैं, आप अच्छे से प्रैक्टिस कर पाओगे। और मैं हमेशा आप लोगों को बताता हूँ कि perfect practice makes a man perfect, और कैसे परफेक्ट तरीके से प्रैक्टिस करने हैं, कितने अंतराल के बाद उसको किसी भी चीज़ को रिवाइज करने हैं, ये सारे कुछ मैं वहाँ पर आपको बताऊंगा, है ना, टास्क के थ्रू और टेस्ट के थ्रू। अब ज़रा बात करते हैं कि आज के क्वेश्चन है क्या। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लो। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि we saw, मतलब हम लोगों ने देखा sand sculptures in the beach, मतलब एक सैंड का बना हुआ स्कल्पचर्स हम लोग देखें वहाँ पे, कहाँ पे, बीच पे, है ना, बीच पे मतलब समंदर के किनारे पे। तो अब ज़रा देखो क्या इसका एरर कहाँ है, देखते हैं। We saw मतलब यहाँ कोई एरर नहीं है पास्ट टेंस में, ठीक है। सैंड स्कल्पचर्स, यहाँ पर भी किसी तरीके से एरर नहीं है, है ना, मतलब सैंड के बहुत सारे स्कल्पचर्स हैं, तो यहाँ पर कोई एरर नहीं नज़र आ रहा। इन द बीच, देखो यहाँ पर एरर क्या है, थर्ड पार्ट में क्या है देख लो। यहाँ पर इन नहीं होना चाहिए, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपका होना चाहिए ऑन द बीच, ठीक है। तो ऑन द बीच एक करेक्ट फ्रेज है, इसको ही आप लोग यूज़ करो, ऑन का यूज़ करो। यहाँ पे क्या इसके पीछे के कॉन्सेप्ट है ये मैं आपको बताता हूँ कि इन और ऑन में क्या फ़र्क है। तो एक चीज़ आप लोग ध्यान में रखना कि यहाँ जो इन है ना, इन जो है ये आपको बताता है कि कोई भी चीज़ किसी बाउंड्री के विदिन है, मतलब विदिन बाउंड्री है, मतलब अगर इस बाउंड्री के अंदर हो आप तो यहाँ पर इन का प्रयोग करोगे। और ऑन का प्रयोग कहाँ होता है, तो ये होता है किसी चीज़ के टॉप सरफेस पे, मतलब अगर ये कोई चीज़ है, कोई भी एक स्थान है, इसके टॉप पर अगर कोई वस्तु रख, रखा हुआ है यहाँ पे, तो आप कहोगे कि यहाँ पर यूज होगा ऑन। ठीक, जैसे एग्जांपल के लिए अगर लेते हैं तो मान लिया जाए किसी को कहोगे कि you are in the city right now, ऐसे करके कोई एग्जांपल लेते हो, तो सिटी, सिटी मतलब कोई उसका एक बाउंड्री है, है ना, कोई सिटी के आप अंदर हो तो वहाँ पर यूज़ करोगे इन द सिटी.
मान लिया जाए आपको कोई बॉक्स के अंदर की बात कहे तो आप यूज़ करोगे इन द बॉक्स. पार्क है अगर कोई तो उसका भी एक बाउंड्री है तो कहोगे इन द पार्क, ठीक। इसी तरीके से यहाँ पर है कि ऑन द बीच, यहाँ पर है बीच, बीच का मतलब क्या, समंदर के किनारे पर ही बने हुए हैं, क्या बने हुए हैं, तो सैंड के स्कल्पचर्स बने हुए हैं वहाँ पे, तो आप यहाँ पर यूज़ करोगे ऑन, ना कि इन, ठीक है। अब जरा देखो, जैसे आप यूज़ कर सकते हो इसको ऑन द टेबल, है ना, ऑन द टेबल भी यूज़ कर सकते हो, on the floor, on the first floor, on the second floor, on the wall, दीवार है, है ना, दीवार है, मान लिया जाए इस तरीके से दीवार है आपका। अब यहाँ पर कोई क्या है, कोई इमेज लटका हुआ है, ठीक है, जैसे फोटो फ्रेम वहाँ पे लगा देते हैं हम लोग, तो क्या कहते हैं कि photo frame is on the wall, है ना। तो आप यहाँ पर ऑन द वॉल का यूज़ करोगे, मतलब वो टॉप सरफेस पे है किसी चीज़ के, तो वहाँ पर ऑन का प्रयोग करोगे। अगर वो किसी विद इन बाउंड्री की बात कह रहा हो तो वहाँ पर इन का प्रयोग करोगे। अब जरा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, देख लो यहाँ पर है everybody in the office has left early haven't they. अब यहाँ पर फिर से आपका आ गया कैसा, क्वेश्चन टैग के क्वेश्चन। अब यहाँ देख लो एवरीबडी इन द ऑफिस, कोई दिक्कत नहीं, हैज़ लेफ्ट अर्ली मतलब बहुत ही जल्दी वहाँ छोड़कर जा चुके हैं ऑफिस को, हैवंट दे, है ना। तो ज़रा देख लो यहाँ पर क्या एरर है। यहाँ पर एरर आपका आ, मेरे विचार से यहाँ पर कोई एरर नहीं है। कैसे ये मैं बताता हूँ और इसके पीछे के कॉन्सेप्ट क्या है ये भी मैं बताता हूँ। आप कहोगे कि एवरीबडी है तो एक सिंगल व्यक्ति है तो हैव का प्रयोग कैसे हो गया, यहाँ पर होना चाहिए हैज़ का। अब फिर दे का प्रयोग कैसे हो गया, एवरीबडी के लिए आप या तो ही का यूज होना चाहिए, शी का यूज होना चाहिए, है ना, लेकिन दे का कैसे यूज हुआ तो मैं आपको बताता हूँ। एक चीज़ ध्यान में रखना कि कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जैसे एवरीबडी ये खुद है, एवरीबडी हो गया, एवरी वन हो गया, एवरी वन, और फिर समवन हो गया, समवन, समबडी लिख सकते हो अगर आप लोग चाहो तो, somebody, no one, no one है, और फिर नो बडी है, इसी तरीके से एनी वन है, एनी वन, एनी बडी, ठीक। तो अगर ये सारे वर्ड आपको देखने को मिल जाए तो होता क्या है कि इन सारे जो वर्ड्स हैं इनके लिए क्वेश्चन टैग में जो सब्जेक्ट आता है उसके लिए दे का प्रयोग होता है। मत भूलना इस चीज़ को, इन सारे वर्ड्स के लिए क्या यूज होता है क्वेश्चन टैग में सब्जेक्ट के रूप में, तो इसके लिए दे का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर दे है तो दे तो बिल्कुल करेक्ट है। फिर यहाँ हैव कैसे आ गया, एवरीबडी के लिए आया है और फिर दे के लिए, तो ये यूज हुआ आपका दे के लिए, ठीक है। तो दे के लिए ही हैव का प्रयोग करेंगे हम लोग, ना कि हैज़ का, ठीक। हैज़ का प्रयोग नहीं होगा, यहाँ पर होगा आपका हैव का, ठीक है। तो इस तरीके से ये बिल्कुल करेक्ट है।
अब जरा बात करते हैं क्या question नंबर थर्ड, देख लो क्या कह रहा है। यहाँ कह रहा है कि the teacher told that the students should have gone to the library instead of having wasted their time. अगर यहाँ पर हम लोग देखें तो यहाँ दो तरीके से एरर है, दो पार्ट में एरर है, लेकिन ये एग्जाम जो लिया गया है, question जो पूछा गया है वो रिपीट हुआ है question, है ना। कभी सीजीएल में पूछा गया था, सी, सीपीओ में, और दूसरी बार पूछा गया था आपसे आ, ये CHSL के एग्जाम में। तो आपसे वो एक्सपेक्ट कर रहा होता है इस वाले पार्ट में क्या एरर है उसकी। और अगर हम लोग गौर से इसको देखें तो दो तरह के यहाँ पर एरर हैं। और मैं आपको पढ़ाया था वर्ब्स, है ना, वर्ब्स के जो नॉन फिनाइट हैं वो वाला चैप्टर मैं कंप्लीट पढ़ाया हूँ, उसमें भी इस एग्जाम्पल को बताया था, लेकिन एक पॉइंट वहाँ पर छूट गया हुआ था। आज मैं आपको बता दूंगा कि किस तरीके से एरर है यहाँ पे। तो ज़रा देख लो, यहाँ बोला है कि स्टूडेंट टीचर ने स्टूडेंट से क्या कहा कि स्टूडेंट्स लोगों को लाइब्रेरी जाना चाहिए, आ, किसके बजाय, टाइम वेस्ट करने के बजाय उन लोगों को लाइब्रेरी जाना चाहिए। अब यहाँ पर एरर क्या है देख लो, यहाँ पर जो फर्स्ट एरर है द टीचर टोल्ड दैट, यहाँ पर एरर है आपका, यहाँ पर टोल्ड नहीं होना चाहिए। पहली बात यह है कि यहाँ पर टोल्ड नहीं होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए सेड। क्यों होता है ऐसा ये मैं बताता हूँ। तो देख लो किस तरीके से एरर पूछे जाते हैं, ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि से और टेल ये दोनों वर्ड का मतलब होता है कहना, और कहने के सेंस में इसके पीछे दोनों के पीछे कॉन्सेप्ट क्या है। तो जब भी आपको सेड अ से नज़र आ जाए तो सबसे पहली बात कि अगर इसके बाद कोई ऑब्जेक्ट है, मान लिया जाए मी है, है ना, जैसे मैं कहूँ कि he said, he said me, ये आपका बिल्कुल करेक्ट है। इसी तरीके से अगर रहा ही, ये ये बिल्कुल गलत है। एक सेकेंड, एक सेकेंड मैं फिर से दोहरा देता हूँ आपको, देख लो ये आपका टेल है या फिर टोल्ड है, और आपका से है, सेज है या फिर सेड है। क्या कॉन्सेप्ट है इसके पीछे ये मैं बता देता हूँ। सबसे पहली बात कि इसके बाद अगर कोई भी ऑब्जेक्ट आता है, कोई भी ऑब्जेक्ट आता है और इसके पहले आपका टू वाला प्रीपोजिशन दिख जाए तो उसको बिल्कुल गलत कर देना। लेकिन से और सेड में जस्ट उल्टा है, अगर इसके बाद कोई ऑब्जेक्ट है तो इसके पहले टू लगेगा ही लगेगा, ठीक। दूसरी बात क्या है कि टेल और टोल्ड के बाद हमेशा एक ऑब्जेक्ट आना ही चाहिए, अगर ऑब्जेक्ट नहीं है तो वो गलत हो जाएगा। जैसे यहाँ पर है द टीचर टोल्ड दैट, तो किससे कहा टीचर ने, तो वो ऑब्जेक्ट तो यहाँ पर है नहीं। जैसे होना चाहिए कि the teacher told the students, तो वहाँ पर करेक्ट होता। दैट के पहले और टोल्ड के बाद यहाँ पर आना चाहिए था एक ऑब्जेक्ट का, लेकिन ऑब्जेक्ट यहाँ पर है नहीं, इसलिए वो गलत है, ठीक है। और दूसरे तरीके से क्या देता है एरर इसमें कि the teacher told to the students, अगर ऐसा रहता the teacher अगर यहाँ पे रहता कि the teacher told to the students, to the students, तो गलत हो जाता। कैसे? क्योंकि यहाँ टोल्ड के बाद टू का प्रयोग नहीं होता। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है कि टोल्ड के बाद हमेशा ही ऑब्जेक्ट आता ही आता है। और अगर रहता यहाँ पे कि द टीचर, सेम सेंटेंस रहता, सेड रहता है ना, the teacher said the students, the students रहता तो भी गलत हो जाता। तो क्यों गलत हो जाता? क्योंकि सेड के बाद हमेशा आपका टू आता है अगर इसके बाद ऑब्जेक्ट है तो। अब यहाँ पर फिर से मैं एक बार दोहरा देता हूँ क्या क्या कॉन्सेप्ट मैं अभी बताया कि टेल और टोल्ड के बाद हमेशा एक ऑब्जेक्ट रहना ही चाहिए। फिर इसी तरीके से है से, सेज अ सेड अगर रहता तो इसके बाद ऑब्जेक्ट रहे या ना रहे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो दोनों सिचुएशन में करेक्ट होता है। और अगर से और सेड के बाद ऑब्जेक्ट है तो उसके पहले हम लोग हमेशा ही टू का प्रयोग करेंगे। ठीक, जैसे मैं एक एग्जाम्पल के लिए एग्जाम्पल यहाँ ले लेता हूँ, देख लो यहाँ पर है कि he told, he told me a story, he told me a story, तो ये बिल्कुल ही करेक्ट है। क्यों? क्योंकि टोल्ड के बाद यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट आया हुआ है। अगर यहाँ पर टू लगा देता तो ये गलत हो जाता। फिर इसी तरीके से है he said to me a story, तो ये बिल्कुल ही करेक्ट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर टू आया है, ऑब्जेक्ट आया है और इसके पहले टू का आना जरूरी है। इसी तरीके से अगर रहता यहाँ पर ही ले लो, ही सेड अ स्टोरी, तो भी ये बिल्कुल कर, करेक्ट है आपका। ठीक है, क्योंकि सेड के बाद जरूरी नहीं कि ऑब्जेक्ट आए। लेकिन इसी तरीके से अगर आपका रहता ही टोल्ड अ स्टोरी तो वो गलत हो जाता। क्यों? क्योंकि टोल्ड अ टेल के बाद हमेशा एक ऑब्जेक्ट का आना बहुत ज़रूरी है। बस इतनी सी बात है, इतने सारे कॉन्सेप्ट को आपको ध्यान में रखने हैं टेल और से से रिलेटेड। अब जरा बात करते हैं, देख लो दूसरा एरर कहाँ है। तो दूसरा एरर यहाँ पर इस पार्ट में है। कैसे? इंस्टीड ऑफ के बाद यहाँ पर हैविंग प्लस वेस्टेड दिया है, और मैं वर्ब्स के चैप्टर में पढ़ा चुका हूँ कि हैविंग वेस्टेड जो है ये है आपका परफेक्ट पार्टिसिपल, ये है आपका परफेक्ट पार्टिसिपल। लेकिन यहाँ पर इंस्टीड ऑफ मतलब के बजाय, के बदले यहाँ पर हमेशा आता है आपका प्रेजेंट पार्टिसिपल, प्रेजेंट पार्टिसिपल।
ठीक है, तो दो तरीके से यहाँ पर एरर था, लेकिन आपके एग्जाम में जो पूछे गए हैं CHSL में, वो एसएससी ने फर्स्ट पार्ट को ही सिर्फ करेक्ट माना है। ये, ये जो है अक्सर लोगों को याद नहीं रहता कि इंस्टीड ऑफ के बाद आपका प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज होता है, तो इससे रिलेटेड आपसे उम्मीद वो नहीं किया था। आपसे ये उम्मीद किया था कि आपको पता है या नहीं कि टोल्ड के बाद हमेशा एक आपका ऑब्जेक्ट आता ही आता है। ठीक, सेड के बाद आना ज़रूरी नहीं है ऑब्जेक्ट का, और अगर सेड के बाद अगर आ जाता है कोई ऑब्जेक्ट तो उसके पहले टू का लगना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, और टोल्ड के बाद ऑब्जेक्ट का आना बहुत ज़रूरी है, और टोल्ड के बाद अगर कोई ऑब्जेक्ट आए तो उस ऑब्जेक्ट के पहले टू का प्रयोग नहीं किया जाता। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होना चाहिए था सेकेंड एरर में कि instead of having wasted, having wasted के बदले यहाँ पर वेस्टिंग होगा। और ये कॉन्सेप्ट मैं बता चुका हूँ किसमें, पार्टिसिपल वाले चैप्टर में, कि किसको बोलते हैं। जैसे हैविंग प्लस वर्ब का third form, having plus verb का थर्ड फॉर्म अगर रहे, वर्ब का थर्ड फॉर्म अगर रहता है तो उसको बोला जाता है परफेक्ट पार्टिसिपल। और अगर सिर्फ वर्ब प्लस आईएनजी वाला, मतलब वर्ब का आईएनजी वाला फॉर्म रहे तो उसको प्रेजेंट पार्टिसिपल कहते हैं। और इंस्टीड ऑफ के बाद वेस्टिंग होता है। ठीक, और अगर मान लिया जाए फिर से क्वेश्चन रिपीट कर दिए जाते हैं आपके CHSL में, तो आप क्या करोगे, आप इस पार्ट को इग्नोर कर देना, क्योंकि ऑलरेडी एसएससी ने मान रखा है कि द टीचर टोल्ड दैट, मतलब इस वाले पार्ट को आपको एरर मानना है। ठीक है, तो दो दो एरर तो पूछे नहीं जाते इसमें, BANKING का एग्जाम तो है नहीं। अब जरा देख लो नेक्स्ट क्या आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन, ये कह रहा है he is one of the tallest boy in the class. यहाँ पर क्या एरर है इसकी बात, इसके बारे में जरा हम लोग देख लेते हैं। देख लो यहाँ पर है कि वह जो है वो क्लास में आ, जितने भी टॉलेस्ट बॉय हैं उसमें से एक है। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, यहाँ पर एरर आपका बी वाले पार्ट में, यहाँ पर बॉय के बदले बॉयज होना चाहिए। क्यों, क्या इसमें है, तो देख लो कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जैसे वन ऑफ, जैसे यहाँ पर था वन ऑफ, इसी तरीके से अगर आपका रहा ईच ऑफ, कई बारी मैं बता चुका हूँ इस कॉन्सेप्ट को, ईच ऑफ रहे, ईदर ऑफ रहे, ईदर ऑफ रहे या फिर नीदर ऑफ रहे, नीदर ऑफ रहे, या फिर एवरी वन रहे, every one of, every one of, या फिर एनी वन ऑफ रहे, एनी वन ऑफ। तो ये सारे अगर आपको फ्रेज देखने को मिल जाए तो इसके बाद हमेशा जो नाउन होता है वो प्लूरल में होता है। जैसे वन ऑफ द बॉयज़ यहाँ पर था, one of the tallest boys, one of the girls, one of the best students, one of the tallest girls, है ना। तो इस तरीके से जो भी आता है यहाँ पर वो प्लूरल में होता है। क्यों होता है ऐसा ये मैं बता देता हूँ। और मान लिया जाए यहाँ पर रहता कि One of the one of the boys, एक और कॉन्सेप्ट इसमें जो है uh, ये मैं बता रहा हूँ कि one of the boys is clever, मान लो ये आपका ये सेंटेंस है। तो अब यहाँ पर इज जो है वो बॉयज़ के लिए है और फिर वन ऑफ द बॉयज़ के लिए है। तो मैं बता दूं कि वन ऑफ द बॉयज़ जो है ये इंडिकेट करता है किसी एक इंडिविजुअल व्यक्ति का, है ना। कैसे, मान लिया जाए ये बॉयज़ का एक ग्रुप है, यहाँ पर बहुत सारे बॉयज़ हैं और उसमें से किसी एक इंडिविजुअल बॉयज़ के बारे में इसके बारे में बता रहा है, तो ये सिंगुलर हो गया ना आपका, तो इसके लिए इज आया है, ना कि बॉयज़ के लिए आर, है ना। तो आर यहाँ पर नहीं होगा, इज होगा। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखना। अब जरा देख लो, और हाँ यहाँ पर कैसे है कि वन ऑफ के बाद आपका बॉयज़ आता है, मतलब प्लूरल आता है। तो जाहिर सी बात है किसी ग्रुप की बात कह रहे हो आप, किसी ग्रुप में किसी एक इंडिविजुअल बॉय के बारे में बातें कर रहे हो, तो इसका मतलब क्या, इस ग्रुप में बहुत सारे बॉयज़ होंगे ना, एक बॉयज़ में से एक की बात नहीं कह रहे हो ना, बहुत सारे बॉयज़ में से किसी एक बॉयज़ के बारे में बात कह रहे हो, तो उस ग्रुप के लिए आपको यहाँ पर बॉयज़ प्लूरल में लगाना ही पड़ेगा, समझ रहे हो। अब जरा बात करते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर है he was awarded with a doctorate degree for his new invention. जो उसने न्यू इन्वेंशन किया हुआ है, खोज किया हुआ है, उसके लिए उसको किस चीज़ से नवाजा गया है, डॉक्टरेट की उपाधि से नवाजा गया है, डॉक्टरेट की उपाधि दिया गया है, जिसके लिए लोग डॉक्टर लिखते हैं अपने नाम के पहले, है ना। अब जरा देख लो क्या है यहाँ पर एरर, इसके बारे में जरा बात करते हैं। सबसे पहली बात कि अवॉर्डेड के बाद आपका विथ का प्रयोग नहीं होता, तो क्या होता है, इसके बाद कोई भी प्रीपोजिशन का यूज नहीं होता। वो होता है, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल के लिए बताऊं तो मान लो कि द यूनिवर्सिटी, एक एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है, the university awarded me a gold medal, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, अवॉर्डेड के बाद सीधा यहाँ पर ऑब्जेक्ट आया है और ऑब्जेक्ट के बाद सीधा किस चीज़ से नवाजा गया वो आया है, तो इसके बाद कोई भी आपका प्रीपोजिशन नहीं लगता। तो आप याद रख सकते हो इसको कि अवॉर्डेड के बाद विथ, टू, बाय से ऐसे करके कोई यूज नहीं होता, वो सीधा यूज होता है कि अवार्ड सम समबडी विथ समथिंग, है ना, विथ नहीं, सिर्फ समथिंग। जैसे अवार्ड शॉर्ट में लिख रहा हूँ, समबडी को ऐसे लिखा जाता है, एस बी लिखा जाता है, समबडी समथिंग, ठीक है, समथिंग को भी शॉर्ट में एस एस टी एस लिखा जाता है। तो इस तरीके से याद रख सकते हो। यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर जिस चीज़ से नवाजा गया वो उस चीज़ के बारे में यहाँ पर जिक्र करना है, ठीक। अब आगे बात करते हैं, तो क्या समझे इस क्वेश्चन से कि यहाँ पर विथ का प्रयोग नहीं था, यहाँ पर ये अनावश्यक रूप से दिया गया था। अब जरा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में देख लो। यहाँ पर है कि the manager put forward a number of criterions for the post. यहाँ पर क्या है देखो, यहाँ पर ये कह रहा है कि द मैनेजर जो है वो पुट फॉरवर्ड किया है, बहुत सारे बहुत सारे क्राइटेरिया को उन्होंने लगाया हुआ है। एक सेकेंड, यहाँ पर बोला है the manager put forward a number of criterions for the post. कोई पोस्ट है उसके लिए रिक्रूट कर रहा है तो उसके लिए बोल रहा है कि बहुत सारे क्राइटेरिया को उन्होंने रखा हुआ है उसके लिए, है ना, उस पोस्ट के लिए। क्या एरर है देख लो। यहाँ पर है कि अ नंबर ऑफ क्राइटेरियंस, यहाँ पर क्राइटेरियंस आपको प्लूरल नज़र आ रहा होगा, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि सिंगल जो है, सिंगुलर जो होता है क्राइटेरिया का, वो क्या होता है देख लो, क्राइटेरियन ये होता है, ठीक। अब यहाँ पर ये एस लगा करके आपको बताना चाह रहा है कि ये प्लूरल है, जो कि बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि क्राइटेरियन का, क्राइटेरियन जो है ये, इसका प्लूरल होता है क्राइटेरिया, क्राइटेरिया, ठीक। तो यहाँ पर ये होना चाहिए आपका क्राइटेरिया, ना कि क्राइटेरियंस। तो ये है आपका सिंगुलर फॉर्म, है ना, बिना एस का, और इसका प्लूरल है आपका ये, ठीक है। तो याद रखना इसको। नेक्स्ट जो है क्या है देख लो। नेक्स्ट है the railways have made crossing tracks a punished offence. क्या है कि रेलवे ने जो आ, क्या किया है कि क्रॉसिंग ट्रैक को, मतलब रेलवे ट्रैक को जब आप क्रॉस करते हो तो उसको क्या माना है, वो उसको माना है दंडनीय अपराध माना है, ठीक। तो यहाँ पर अपनिश्ड ऑफेंस जो है ये गलत है। क्यों? क्योंकि अगर आप दंडनीय अपराध कहते हो, लिख लो यहाँ पर दंडनीय मतलब दंड देने योग्य अपराध कहते हो अगर हिंदी में, तो इसके लिए पनिश्ड ऑफेंस नहीं होता, उसके लिए पनिशबल, उसके लिए पनिशबल ऑफेंस होता है, ठीक। तो ये होता है आपका पनिश्ड नहीं, पनिशबल होता है वहाँ पे, ठीक है। तो ये एरर था यहाँ पर सी वाले पार्ट में। अब जरा देख लो एट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, a member shall be required to pay interest at such rate as is fixed by the committee. यहाँ पर है कि किसी कमेटी के मेंबर के बारे में बता रहा है कि हर किसी को क्या करना होगा, इंटरेस्ट पे करना होगा ऐसे रेट पर जिस रेट को वहाँ पर फिक्स किया जाता है कमेटी के द्वारा। अब देख लो यहाँ पर क्या एरर है, a member shall be required, बिल्कुल गलत नहीं है, है ना, to pay interest at such rate, यहाँ पर कुछ एरर है। क्या एरर है ये जरा ध्यान से देखना। यहाँ पर कुछ फ्रेज आपको ध्यान में रखने चाहिए, और वो फ्रेज क्या होता है, यहाँ पर सच रेट के बदले सच अ रेट होना चाहिए, सच अ रेट, ठीक। अब जरा देखो इसको दो तरीके से आप डील कर सकते हो। आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ सकता है, जैसे मैं आपको बता देता हूँ, ये जो फ्रेज है इसको याद रख लो कि सच के बाद अगर कोई सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, मतलब काउंटेबल नाउन है और वो सिंगुलर में है, तो उसके पहले ए या एन का प्रयोग होगा। जैसे मैं कहूँ कि such a boy, such a boy, है ना, तो यहाँ पर ये बॉय क्या है, सिंगुलर है, तो इसके पहले ए लगाना ज़रूरी है। या तो फिर इसको कह सकते हो सच बॉयज़, ये भी आपका करेक्ट है। क्यों? क्योंकि ये प्लूरल है, इसके पहले ए और एन का प्रयोग हम लोग नहीं कर सकते। तो आप कह सकते हो कि सच के बाद सीधा इसको रेट्स कर देते हैं तो भी तो करेक्ट हो जाएगा, लेकिन नहीं। क्यों नहीं करेक्ट होगा? क्योंकि आगे अगर आगे पार्ट को अगर पढ़ते हो तो आपको पता चलता है कि यहाँ पर ईज का प्रयोग हुआ है, है ना। क्यों? ईज किसके लिए प्रयोग हुआ है? इस रेट के लिए प्रयोग हुआ है, फिक्स्ड बाय द कमेटी, जो कमेटी के द्वारा फिक्स किया गया उस रेट के बारे में बता रहा है। तो ईज यहाँ पर दे दिया गया, इससे साफ साफ पता चल रहा है कि रेट को यहाँ पर सिंगुलर ही होना पड़ेगा। और अगर सिंगुलर आप रेट ही रखते हो, रेट्स नहीं रखते हो, तो इसके पहले आपको ए का प्रयोग करना ही पड़ेगा। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। यहाँ पर सच रेट्स भी अगर कर देते हैं तो भी गलत हो जाएगा, यहाँ पर सच अ रेट करेक्ट होगा। क्यों? क्योंकि आगे के पार्ट में पता चल जाता है कि ईज का प्रयोग हुआ है, इसलिए सच अ रेट होगा। ठीक है, अब जरा देख लो आगे के पार्ट में क्या है। Ninth number question, citizens cannot afford to take the law out of their hands. कह रहा है कि सिटीजन्स जो है, पब्लिक जो है, वो कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकते, ये कह रहा है, है ना। अब यहाँ पर एरर क्या है, citizens cannot afford to take the law, यहाँ तक सही है बिल्कुल। आउट ऑफ their hands ये वाले पार्ट में बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि कानून को अपने हाथ में लेना एक तरह का ये आपका इडियम्स है या फिर फ्रेज बोल सकते हो, है ना। कानून को अपने हाथों में लेना, इसके लिए किस तरीके से यूज होता है देख लो। इसके लिए यूज होता है take the law, take the law जो कि यहाँ पर है, टेक द लॉ जो करेक्ट है, टेक द लॉ इनटू, यहाँ पर इनटू का प्रयोग होता है, इनटू वंस ओन हैंड्स, ये यूज होता है, ये करेक्ट फ्रेज है आपका। Take the law into one's own hand, यहाँ पर आउट ऑफ their hands जो बिल्कुल गलत है, आउट ऑफ का यूज होगा ही नहीं, वहां पर यूज होगा इनटू वंस ओन हैंड्स। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखना, ये करेक्ट फ्रेज है, क्रिएट करेक्ट आपका इडियम है, जिसका मतलब होता है कानून को अपने हाथ में लेना। ठीक, अब जरा बात करते हैं, देख लो आगे क्या है। यहाँ पर है टेंथ नंबर, टेंथ नंबर क्या है आपका, The relatives of the deceased, देखो डिसीज्ड का मतलब होता है जो व्यक्ति मर गया है उसके बारे में बता रहा है, और उसके जो रिलेटिव्स हैं threatened to avenge his death, उसने क्या किया, धमकी दिया, क्या करने का, उस डिजीज व्यक्ति के मौत का बदला लेने का धमकी देता है। कौन, उनके रिलेटिव। यहाँ पर क्या एरर नज़र आ रहा है आपको, देखो यहाँ पर द रिलेटिव्स प्लूरल में है, कोई एरर नहीं है। ऑफ द डिजीज्ड है ना, द इसलिए यूज हुआ है क्योंकि कोई खास व्यक्ति डिजीज्ड डिसीज्ड व्यक्ति है जो मर चुका है, उसके रिलेटिव्स जो है यहाँ पर खास हो जाते हैं, तो इसलिए यहाँ पर द का प्रयोग हुआ है, ऑफ द डिसीज्ड। अब यहाँ पर है कोई एरर तो नज़र नहीं आ रहा है यहाँ पे। अब है यहाँ पे थ्रेटेंड मतलब धमकी दिया, टू अवेंज हिज डेथ, उसके मौत का बदला लेने का धमकी दिया। तो यहाँ पर किसी तरीके से एरर नहीं है, बिल्कुल ये वाक्य जो है पूर्ण रूप से कह सकते हो कि एरर फ्री है, है ना। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन, कुछ एक वर्ड आया है, इसके बारे में देख लो। अवेंज, अवेंज जो है ये आपका वर्ब है, है ना, और वर्ब के पहले टू आया है तो करेक्ट है। इसी तरीके से आपका होता है रिवेंज, रिवेंज जिसका मतलब भी होता है बदला लेना, तो ये रिवेंज जो है ये आपका वर्ब भी होता है और ये आपका नाउन भी होता है, लेकिन ये जो है आपका सिर्फ वर्ब होता है अवेंज, ठीक है। तो यहाँ पर किसी तरीके से एरर नहीं है। तो आप लोग सीख गए दस क्वेश्चन आज, और इसको ज़्यादा ध्यान दोगे तो बेहतर होगा। कॉमन एरर के थ्रू भी बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पूरे ग्रामर को कंप्लीट कर लेते हैं। बाय द वे मैं जो भी स्टार्ट किया हूँ टेंस वगैरह पढ़ाना वो कंटिन्यू रहेगा, आप लोग टेंशन मत लो। तो चलिए इस वीडियो को लाइक करना। तो आज का क्लास हम लोग यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.